हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। बच्चों, हम कर रहे हैं आपका क्लास सिक्स का chapter nine, the living organism and their surrounding, यानी सजीव एवं उनके परिवेश। और आज हम इसमें पढ़ने वाले हैं जर्नी थ्रू डिफरेंट हैबिटेट्स, यानी विभिन्न आवासों की यात्रा। बेसिकली हम इसमें क्या जानने की कोशिश करेंगे कि जो हैबिटेट्स हैं या वह स्थान जहाँ पर अलग-अलग प्रकार के जीव हमें देखने को मिलते हैं और रहते हैं बच्चों। तो as we all know that the plants and animals that live on land are said to be living in terrestrial habitat, यानी वह पौधे एवं जंतु जो जमीन पर पाए जाते हैं उन्हें स्थलीय आवास पर रहने वाले जीव कहते हैं बच्चों। अब ये तीन पार्ट में डिवाइड हो सकता है बच्चों, जैसे कि डेजर्ट, माउंटेन रीजन और ग्रासलैंड, यानी मरुस्थल, पर्वतीय क्षेत्र और घास स्थल। अब इसमें अगर बात करें हम एक्वेटिक की, एक तो हो गया जमीन पर रहने वाले और दूसरा होता है पानी में रहने वाले बच्चों, यानी the plants and animal that live in water are said to be living in aquatic habitat. वह पौधे एवं जंतु जो पानी में पाए जाते हैं वह जलीय आवास पर रहने वाले जीव कहते हैं। और इन्हें भी हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं बच्चों, ओशियन, लेक्स और पॉन्ड्स, यानी समुद्र, झील और तालाब। अब इनमें कुछ बेसिक लक्षण हो जाते हैं बच्चों, जिस वजह से हम इन्हें अलग-अलग जगह पे रहने वाले कह सकते हैं। अब अगर वैसे बात करें कि कौन सा जीव कैसे स्थान पर रहता है, तो हमें क्या देखने को मिलेगा बच्चों कि इसमें से ये तीन शुरुआत के कहाँ पर रहने वाले हैं बच्चों, ये टेरेस्ट्रियल पर रहने वाले हैं, यानी स्थलीय जीव हैं, टेरेस्ट्रियल या स्थलीय जीव हैं। और अगर इसकी बात करें तो ये कैसी है बच्चों, एक्वाटिक या जलीय जीव है। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं। अब बात आती है कि क्या-क्या एडेप्टेशन इनके यहाँ पे हमें देखने को मिलती है। सबसे पहले बात कर लेते हैं बच्चों adaptive features of desert plant, यानी मरुस्थलीय पौधों पर अनुकूलित कौन से लक्षण होते हैं। तो इनमें क्या होता है बच्चों, वेल डेवलप्ड रूट सिस्टम होता है, यानी जड़ें जो बहुत ज़्यादा विकसित होती हैं। Leaves are either very small और कन्वर्टेड टू स्पाइंस, यानी पत्तियां या तो छोटी होती हैं या कांटों में बदल जाती हैं। फिर क्या होता है बच्चों, stem is green and fleshy in some plants, यानी जो उनका तना होता है हरा और बहुत मोटा होता है, मांसल जैसा होता है। फिर क्या कहता है बच्चों, stem is also covered with a thick waxy layer which protect stomata from wetting and clogging.
यानी पौधों के तना पर मोम की एक परत होती है जो पानी को सोखने में मदद करती है, और इनका उदाहरण है बच्चों आपको कैक्टस, जो कि आपको आमतौर पर देखने को मिल जाता है कहीं भी। फिर है बच्चों की adaptive features of aquatic plant, यानी जलीय पौधों के अनुकूलित लक्षण। तो इनकी जड़ें कैसी होती है? इनके कंपैरिजन से इनकी जड़ें छोटी होती हैं, यानी जड़ें आकार में छोटी होती हैं। Stem are long, hollow and light. ठीक है बच्चों, स्टेम कैसा था यहाँ पे? मोटा था, लेकिन यहाँ पे क्या है बच्चों? लंबा, खोखला और हल्का। फिर पत्तियां और फूल पानी की सतह पर तैरते हैं, यानी leaves and flowers float on the surface of water. ठीक है बच्चों, फिर आखिरी क्या है बच्चों? पत्तियों पर मोम की परत होती है जो स्टोमेटा को गीला होने और जाम होने से बचाती है, यानी the leaves are covered by the waxy layer which protects the stomata from wetting and clogging. इसमें और इसमें क्या हो रहा है देख रहे हैं बच्चों कि एक कोटिंग जो है क्या कर रही है, एक कोटिंग बचाने के लिए है, दूसरी कोटिंग जो वाटर लॉस को है उसको रोकने के लिए बच्चों। तो कुछ बेसिक डिफरेंस के साथ आपको ये देखने को मिल रहा है कि डेजर्ट में प्लांट्स कैसे हैं और एक्वेटिक हैबिटेट में कैसे हैं बच्चों। तो बच्चों ये वाली वीडियो और आपकी वर्कशीट हो गई कंप्लीट। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.